Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel cricket ki duniya में। जो दोस्तों मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे कहा था कि cricketer kaise bane, इस पर एक वीडियो बनाओ आप। तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बताए हुए किसी topic पर वीडियो बने तो आप हमारी YouTube video पर कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके बताए हुए topic पर वीडियो बनाइए। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों cricketer बनने की शुरुआत में एज कितनी होनी चाहिए? दोस्तों आपने बहुत सी वीडियो देखी होंगी जिसमें कोई 3 साल का बच्चा क्रिकेट खेल रहा है या कोई 5 साल का बच्चा क्रिकेट खेल रहा है। लेकिन दोस्तों क्रिकेट खेलने की स्कूल लेवल की सही एज होनी चाहिए 8 से 12 साल की, क्योंकि दोस्तों इसी एज में क्रिकेट की बारीकियों का पता चलता है और स्टडी और गेम के बीच में तालमेल बिठाना भी आना चाहिए। और दोस्तों ऐसे में पेरेंट्स का भी इसमें पूरा सपोर्ट होना चाहिए। दोस्तों 12 से 16 साल की एज के बीच आप अपनी क्रिकेट की गेम को और इम्प्रूव करने के लिए आप क्रिकेट एकेडमी भी ज्वाइन कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपके पास फाइनेंशियल सपोर्ट है तो आप किसी फॉर्मर रणजी प्लेयर की एकेडमी भी ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों क्रिकेट एकेडमी ज्वाइन करने का एक फ़ायदा ये होता है कि cricketer को अपनी क्षमताओं का पता चल जाता है। और दोस्तों एकेडमी में को बताया जाता है कि उनको बैट्समैन बनना चाहिए या फिर बॉलर बनना चाहिए, क्योंकि दोस्तों एकेडमी में देखा जाता है कि आपकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है। अगर आपकी हाइट अच्छी है तो आप फास्ट बॉलर बहुत अच्छे बन सकते हो, अगर आपकी आर्म स्ट्रॉन्ग है तो आप बैट्समैन बन सकते हो। दोस्तों ऐसी बहुत सी उदाहरणें मैं दे सकता हूं आपको कि जो cricketer पहले बैट्समैन बनने आया था वो बाद में बॉलर बन गया, और जो बॉलर बनने आया था वो बाद में बैट्समैन बन गया। जैसे कि दोस्तों अनिल कुंबले अपने शुरुआती क्रिकेट के दिनों में बैटिंग किया करते थे, लेकिन दोस्तों बाद में वो दुनिया के सबसे बेहतरीन बॉलर बन गए। ऐसे ही दोस्तों हमारे हिटमैन यानी कि रोहित शर्मा, वो क्रिकेट एकेडमी में आए तो स्पिन बॉलर बनने थे, लेकिन वो बाद में बैट्समैन बने। दोस्तों इसके बाद की जो एज होती है 15 से 18 साल की, इस एज में दोस्तों बच्चे सबसे ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार होते हैं और उसकी वजह होती है स्टडी या फिर स्कूल की या कॉलेज की टीम में सिलेक्शन ना होना। ऐसे में दोस्तों कई बच्चे क्रिकेट खेलना छोड़ देते हैं। तो प्लीज़ क्रिकेट खेलना मत छोड़िए आप, क्योंकि ऐसी सिचुएशन में दोस्तों आप अपने आप को टाइम दीजिए, अपनी गेम को और पॉलिश कीजिए, क्योंकि दोस्तों ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपकी गेम अच्छी हो और आपका कहीं सिलेक्शन ना हो। अगर आपका एक बार सिलेक्शन नहीं हुआ तो नेक्स्ट टाइम तो पक्का हो ही जाएगा। ऐसे में दोस्तों आप प्रेशर में तो बिल्कुल ही ना आए। और दोस्तों साथ ही में क्रिकेट के ट्रायल देना बहुत ज़रूरी है। अगर आप एकेडमी में हो तो आप अपने कोच को बोलें कि उन्हें ट्रायल के लिए तैयार कीजिए। तो दोस्तों अगर आपकी गेम अच्छी है तो आपका सिलेक्शन अंडर 15 में, अंडर 16 में, अंडर 17 में से किसी में हो जाएगा। दोस्तों ऐसे बहुत से प्लेयर हैं जो एकेडमी से ही रणजी टीम में सेलेक्ट हुए हैं, जैसे कि गौतम गंभीर। और दोस्तों ऐसे भी बहुत प्लेयर हैं जो बहुत ट्रायल देने के बाद और बहुत स्ट्रगल करने के बाद टीम में चुने गए हैं, जैसे कि वीरेंद्र सहवाग। और दोस्तों विराट कोहली ने भी ऐसे ही ट्रायल देकर स्कूल में और एकेडमी में खेलते हुए अंडर 19 में जगह बनाई थी। और दोस्तों अंडर 19 में वो कप्तान चुने गए थे और टीम इंडिया को अंडर 19 वर्ल्ड कप जिताया था। तो दोस्तों मैं तो यही कहूँगा कि आप क्रिकेट में किसी भी फील्ड में हो, चाहे आप बॉलर हो, बैट्समैन हो, विकेट कीपर हो या फिर फील्डर हो, तो हर चीज़ में अपना पैशन ज़रूर दिखाएं, क्योंकि ऐसा करने से आप एक दिन ज़रूर बड़े प्लेयर बनोगे। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताना। अगर दोस्तों आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।